नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sameer और स्वागत है आपका defence gallery में। हाल ही में Israel ने गाजा पट्टी पे हैवी बॉम्बिंग की है। Israel ने ये एयर स्ट्राइक एफ सिक्सटीन के मदद से की है। Israel ये क्लेम कर रहा है कि उन्होंने गाजा पट्टी में आतंकवादी समूह हमास के पंद्रह आतंकवादियों को मार गिराया है, दो अटैक टनल डिस्ट्रॉय किए हैं और मिलिट्री फैसिलिटीज के साथ साथ वेपन मैन्युफैक्चरिंग और स्टोरेज साइट को भी नष्ट किया है। पर इसके विपरीत गाजा स्ट्रिप में रहने वाले पैलेस्टीनियंस ने 22 सिविलियंस के मारे जाने का दावा किया है, जिसमें से नौ बच्चे भी थे। इसके कारण Israel को काफ़ी इंटरनेशनल प्रेशर का सामना भी करना पड़ रहा है। इससे पहले कि आप लोग Israel या पैलेस्टीन का पक्ष लेने लगे, आइए इस स्ट्राइक के कारण और उससे पहले हुए घटनाक्रम को जानने का प्रयास करते हैं। इस पूरे Israel पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट का सबसे बड़ा कारण इजरायली सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है, जिसने 6 मई 2021 को यह आदेश दिया है कि शेख जर्रा से सभी पैलेस्टीनियंस को हटा के Israel के लोगों को वहां सेटल किया जाए। 1967 में अरब और पैलेस्टीन को हराकर Israel ने ईस्टर्न जेरूसलम पर अपना कब्जा कर लिया था और वहां के लोगों को ना हटाकर उनसे ज्यूइश ऑनरशिप के एग्रीमेंट पर साइन करवा के उन्हें एज अ रिफ्यूजी रहने दिया गया था। पर अब सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद उन्हें हटाना जरूरी हो गया था। इन सभी बातों को लेके पैलेस्टीनियंस में काफी गुस्सा था, क्योंकि रमजान का महीना चल रहा है और इस्लाम फेथ का third most important mosque Al Aqsa वहीं पर है। पैलेस्टीनियंस ने इस मॉस्क के पास सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का विरोध किया और इजरायली सिक्योरिटी पर्सनल्स पर अटैक किया। उन्हें लगा था कि इजरायली फोर्स मॉस्क के अंदर नहीं आएगी, पर Israel ने अंदर अपनी फोर्स भेज दी, जिससे 200 से 300 लोग इंजर्ड हुए, जिनमें से कुछ आम नागरिक भी थे। इस कार्यवाही और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के कारण गाजा पट्टी का आतंकवादी समूह हमास ने Israel पर लगभग 200 रॉकेट दाग दिए, जिससे Israel को काफी नुकसान हुआ और इसके बाद Israel ने गाजा पट्टी पे एयर स्ट्राइक कर दी। Israel के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा है कि हमास ने अपनी रेड लाइन क्रॉस कर दी थी, जिसके कारण हमें स्ट्राइक करनी पड़ी और हम जल्द ही वहां के पैलेस्टीनियंस को हटा के इजरायली सेटलर्स को बसाएंगे। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि उस इलाके में काफ़ी पैलेस्टीनियन रिफ्यूजीज रहते हैं, जिन्हें शांति से हटा पाना इतना आसान नहीं होगा। आपके हिसाब से कौन सही है और कौन गलत, हमें बताइएगा कमेंट सेक्शन पे। मैं Sameer मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।